तो आज क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी सिक्स। तो सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, इसको पढ़कर इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, गिवन that दिया हुआ है कि ten percent of A's income equal to fifteen percent of B's income equal to twenty percent of C's income. आपको एक डाटा दिया हुआ है कि दस परसेंट ए का जो ए का ए का इनकम का दस परसेंट बराबर है बी के इनकम के पंद्रह परसेंट के बराबर है, और बी के बी का इनकम का पंद्रह परसेंट सी के इनकम के बीस परसेंट के बराबर है। तो if sum of their income is इतना, और तीनों का ए का, बी का और सी का इनकम को जोड़ दे तो हमारा टोटल कितना बनता है, seven seven hundred seven thousand eight hundred बनता है। Then B's income is, तो आपको किसका इनकम बताना है, बी का इनकम बताना है। तो सॉल्यूशन देखते हैं, क्या बोला कि दस परसेंट ऑफ ए इनकम, ठीक है, बराबर है पंद्रह परसेंट ऑफ बी के इनकम के, वो बराबर है बीस परसेंट ऑफ सी के इनकम का, ठीक है। तो यहाँ से सबसे हंड्रेड खत्म हो जाएगा, सब बराबर में है तो बचेगा टेन ए बराबर फिफ्टीन बी बराबर ट्वेंटी सी। तो हम क्या जानते हैं कि अगर हमको इसका RATIO चाहिए तो इसका RATIO लाने के लिए इसके नीचे अगर हम कुछ भी वैल्यू ले आए तो वो क्या बन जाता है, RATIO में बन जाता है। तो RATIO में लाने के लिए क्या करते हैं, इस सब का एल सी एम ले लेते हैं। इस तरफ एल सी एम लेते हैं, एल सी एम ले लेते हैं किसका, टेन का, पंद्रह का और ट्वेंटी का। तो दोनों का एल सी एम लेंगे तो साठ ले लेते हैं, मान लीजिए साठ लेते हैं, तो सबको साठ से इसका एल सी एम मान लीजिए कितना आया, साठ आया। तो साठ से क्या करो, नीचे डिवाइड कर दो, ठीक है, एल सी एम जितना है उससे डिवाइड कर दो। तो ये दस जो है साठ को काट देगा छः बार में, ये पंद्रह जो साठ को काट देगा चार बार में, काटेगा ना चार बीस, हाँ, और ये काट देगा इसको तीन बार में। तो ये हमारा ए और बी और सी का RATIO आ गया कि ए का मान क्या है सिक्स, बी चार और सी थ्री है। और इसका सम जो है, टोटल इनकम जो है कितना दिया हुआ है, सबके income seven hundred eight seven thousand eight hundred हुआ। लेकिन जब इस सब को जोड़ा जाए तो छः चार तीन जोड़ा जाए तो कितना बन रहा है, तेरह। और यहाँ तो तेरह बन रहा है, लेकिन क्वेश्चन में आपको गिवन कितना है सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। इसका मतलब तेरह का मान कितना गिवन आपको सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। कट नहीं रहा है नहीं, तो एक का मान निकाल लेंगे तो कितना होगा, तेरह से ये जाएगा कितना बार में, अठारह छः छः बार में जाएगा तो छः सौ आ गया। तो छः सौ आ गया तो हमको किसका किसका इनकम पूछ रहा है, बी का इनकम पूछ रहा है। अब बी का इनकम कितना है चार, तो इसको चार से गुना कर दे तो बीस का इनकम आ जाएगा। चार से गुना कर दे तो छः सौ को चार से गुना करेंगे तो two hundred two thousand four hundred आएगा, आ जाएगा। तो यही आपका क्या होगा, बी का इनकम आ गया। ठीक है, समझ में आया? तो ये आपका आंसर हो गया। तो इसमें ऑप्शन में देख लीजिए कौन सा है, ऑप्शन सी आपका राइट हो गया। ठीक है, तो इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चन का अप्रोच है सॉल्विंग करने का, सॉल्व करने का। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी एट। तो सेवेंटी एट नहीं है, सेवेंटी सेवन है, एक्चुअली में सेवेंटी सेवन है। तो सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, पढ़कर इसका सॉल्यूशन करते हैं। If three fifth of sixty if three fifth of sixty percent of a number is thirty six. क्या कहा कि कोई एक नंबर है, ठीक है, कोई एक नंबर है पी मान लेते हैं, उसका सिक्सटी परसेंट, ठीक है, और सिक्सटी परसेंट का भी क्या थ्री फिफ्थ, ठीक है, यहाँ तक हो गया। एक नंबर है उसका सिक्सटी परसेंट का थ्री फिफ्थ जो है इक्वल है, है कितना, थर्टी सिक्स के बराबर। तो आपको बताना है the number is, तो वो नंबर आपको बताना है, ये नंबर, ये पी का मान बताना है। तो क्या हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो काट दो, छः से छः बार में, तीन से दो बार में, तो पी बराबर क्या आ गया, दो इधर है और दस इधर और पाँच इधर, तो कितना बन गया, हंड्रेड बन गया। पाँच को दस, पाँच को दो से गुना किए दस, और दस को दस से गुना किया तो हंड्रेड। तो P का मान कितना है हमारे पास, हंड्रेड है। छोटा सा क्वेश्चन था, तो ऑप्शन हमारा राइट हो गया ए। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है seventy eight. Seventy eight number question क्या बोल रहा है कि A's salary is fifty percent more than that of B, मतलब ए है और बी है, ठीक है। उसमें से बोल रहा है कि ए का जो सैलरी है ना वो फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है किससे, बी से। तो फिफ्टी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, वन बाई टू। तो ये टू क्या होता है आपका ओरिजिनल वैल्यू का मान होता है, ये क्या होता है परसेंटेज वैल्यू मान होता है, मतलब ये फिफ्टी का मान है, यहाँ पर वन जो है फिफ्टी का मान है। तो ओरिजिनल वैल्यू कितना है, टू है। तो बी से तुलना हो रहा है कि ए जो है बी से कितना परसेंट ज़्यादा है, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है। तो इसका मतलब बी का मान कितना है, तीन है, बी का सैलरी कितना है, दो है, और फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है मतलब फिफ्टी परसेंट का मान क्या है, वन, तो वन ज़्यादा है, तो ये कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब बोल रहा है कि how much percent is B salary less than that of A. अब बोल रहा है कि बी का जो सैलरी है कितना कम है ए से, तो ए से तुलना कर रहा है बी का, तो बी है दो, सैलरी है दो और ए का सैलरी है तीन, तो बी ए से कितना कम है, एक कम है। और तुलना किससे किया जा रहा है, ए से, तो ए का मान नीचे। अब परसेंटेज वैल्यू चाहिए हमको, तो हंड्रेड से गुना, अब परसेंटेज का साइन, और इस तो इसको करो तो हंड्रेड बाय थ्री परसेंट, तो इसका मान होता है three three one by three percent. आप डिवाइड दे दे, दे देना, आंसर यही आएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया ऑप्शन बी, ठीक है, समझ में आया।